ओहो, शह, सत्तर किलो के इंसान का, अठारा किलो की नन्ही सी जान कुमारना किसी जुर्म से कम नहीं है, पेचारे, तुम मुसकूराती हो तो फूल खिले, पेरे बैटी को देखा, उसको ढूंदू पागल हूं क्या, उसे ढूंड या मट, ढूंड लेकिन बात करते करते कीचर मैं मत गिर जाना, कविन, कविन, सर, ऐसा लगता है कि आप भी कुछ ढूंड रहा है, अपनी बेटी को ढूंड रहा हूं सर, बच गया, आपको इस बात के खुशी हो रही है, नहीं सर, मेरा बेटा भी गायब है, अब दोनों साथ में गायब है, सुनकर थोड़ा खुश हो यह बात है, वहाँ पर नहीं है, वहाँ भी नहीं है, सर, तो यह तुम्हारा गार है, कहीं भी नहीं है, क्या हूँ नहीं है, क्या हूँ नहीं है, मेरे पापा फोन पर बात कर रहे होंगे, या फेर बात्रूम में होंगे, कहां गई थी, तुझे कभसे ढूंड रहे हम लोग सॉरी, सॉरी, ये मेरे ही गर पर थे क्या सर, आप तो डॉक्टर है, बच्चों का इसे रखना गलत बात है ना हाँ, गलत है सर, पर बच्चे बात कर रहे थे और मैं बस सुनता ही रह गया एक बार फिर से कहता हूं गलत मत समझे, इन दोनों को मेरे क्लेनिक लिए आईए, आमने सामने बैठ कर बात करते हैं, ये लीजे मेरा कार्ड मिलते हैं, सॉरी, बाई आपने देखा ना सर, आज कर डॉक्टर ने घर डून का पेशन पकरना शुरू कर दिया है, अच्छा बिजनेस है इनका इतने डॉक्टर्स को मिल चुके हैं, इन्हें भी मिलके देख लेते हैं डॉक्टर, छूटा साभी पेन हो तो ऐसा लगते हैं जैसे अटाइक आगया है मुझे बहुत डॉक्टर दिखा चुके हैं, इसलिए बिना सोचे उस दिन आपका विज़िंग कार्ड फेग दिया, सॉरी डॉक्टर कोई बात नहीं, हर एक प्रॉब्लम के लिए अलग अलग डॉक्टर हैं, आपके प्रॉब्लम का डॉक्टर आपको मिला नहीं, यही आपकी प्रॉब्लम है जरूरत नहीं है, लेकिन हमने तो सर से पाउं तक, एक्सरे, स्कैन, सर टेस्ट करवा चुके हैं, डॉक्टर क्यूं करवाया है यह सर, शैतानी से स्कैन का क्या लेना देना होता है, सर I mean, बुरा मत मानना, बड़ उसकी एक वीकनेस की वज़े से हर डॉक्टर हमें बेवकुफ बना रहा है, टॉइस बेचने वाले से लेकर स्कूल चलाने वाले तक, कपड़े बेचने वाला भी कम नहीं है सर, हमारे कपड़े पाच्सो में आते हैं, तो उसके पंदरा सो से पाच उन बच्चों को ठीक करने से पहले, उनके माबाप को ठीक करना पड़ेगा, हाँ? यह, पहले उन्हें काउंसिलिंग देनी होगी, स्ट्रेस के लास स्टेज पर है, वो बैंक मैनेजर तो लास स्टेज भी पार कर चुका होगा, क्या करें, यह सब एक मीटिंग में ठीक होने इन सान, अमबानी से भी दसगुना पैसा होगा उसके पास, उतना पैसा मेरे पास होता तो मैं तो भागली हो जाता, माइकल जैक्सन, ओ, माइकल जैक्सन की मैं बहुत बड़ी फैन हू सर, मैं जब स्कूल में पढ़ती थी तब उनके पोस्टर अपने रूम में चिपकाती कितना क्रेज, क्या स्टाइल, जब ही उनका डांस टिवी पर आता था, तब मैं किसी को चैनल नहीं बदलने, अब, लौड कृष्णा पसंद है, ओ हो हो, कृष्णा को कौन ही पसंद करता, मैंने तो उनके सारे एपिसोर्स देखे है, कृष्णा भगवान से लेकर, बिल गे मैं भी है, क्या बात कर रहे है सर, येस, आम सीरियस, अब मैं, जो कहूंगा उस पर यकीन करने के लिए, आपको पहले आंखों से चश्मा हटाना होगा, अरे, नहीं, मैं इस चश्मे की बात नहीं कर रहा, अपने बच्चों को देखने वाला काला चश्मा उतारने को का, ये Attention Deficit, Hyperactive Disorder, मतलब दूसरे बच्चों की तरह ये नॉर्मल लाइफ महीं चीज सकता क्या, ये लोग भीड से अलग खड़े रहते हैं, इसलिए इन्हें अबनॉर्मल मत समझे, लिकेन भी Extraordinary, Outstanding, ये हमसे अलग नहीं है, बस अलग रास्ते पर खड़े हैं, ये दूसरों के आए रास्ते पर चलने के बजाए खुद का रास्ता बनाकर चलना पसंद करते हैं, ये तो ठीक है, लेकिन बच्चों को उनकी मनमानी भी नहीं करने दे सकते हैं, अगर अच्छे नबर्स नहीं आई तो IIT-IM में कैसे जाएंगे, IIT-IM तो ठीक है, मैं आपके सपनों को गलत पर हम जो अचीव नहीं कर सके, वो उनसे अचीव करवाने की कोशिश मत कीजिए, वो सिर्फ हाइपर अक्टिव ही नहीं है, हाइपर अक्टिव एंड हाइली इंटिलेक्चुल है, in fact हमसे दो कदम आगे ही रहेगी वो, घल्ती भी ब्रिलियंटली करती है, शीज अ मुँ बन करके खड़े रहना ही होगा, हे, जस्किडिंग, आजकल बहुत से स्कूल में पढ़ाया नहीं जाता, बस एक्जाम्स कैसे देने वही सिखाते हैं, आजा, क्या भगवान के लिए हम उस रेज से बाहर नहीं आ सकते, बच्चों को जिन्दकी में मार्क्स बढ़ाने की कोशिश करनी चाहिए, सर ये कभी ठीक होगा भी या नहीं, ये अपने आप ठीक हो जाएगा, आपका क्लिनिक पर स्कूल जैसा ही है सर, रेली, थैंक यू, आपके बच्चे जी स्कूल में पढ़ते हैं, वहां इसे इडमिशन मिल सकता है, आपके बच्चे जी स्कूल में अब आप लोग चले चाहिए, मैं देख लूँगी, आपने कहा था कि स्कूल जैसा नहीं है, लेकिन यहां पर भी कान पकड़कर पनिश्मेंट दे रहे हैं, वह पनिश्मेंट नहीं है, इस कॉल सूपर ब्रेन योगा, बच्चे हर वक्त एनरजेटिक रह सकें और पूरी त कर सकें, इसलिए हम थोड़ा एक्सरसाइज करवाते हैं, टोंट परी, मैं संभालूंगी, बाइ, हेई किट्स, दो नए फ्रेंड्स आए हैं, आप लोग वहां जाकर बैचाओ, ओके चुल्रेन, फाइफ, फोर, फ्री, टू, वान, रेड़ी, सकका स्करूर रूस है क्या, मुझे तो ऐसा ही लग रहा है, नैना, हस क्यों नहीं रही हो, क्योंकि हमारा स्करूर रूस नहीं है मैडम, वो क्या है ना, इस तरहें खिल-खिला कर हसने से, हमारी मसल्स फ्री होती है, टेंशन भूल जाते हैं, और रिलाक्स होकर पढ़ाई प कॉंसेट्रेट कर पाते हैं फॉरिंड कंट्रीज में बच्चे यही फॉलो करते हैं साइए, साइए हां तो मैं यह कह रहा था कि तीचर्ज हो या मेरे जैसे डॉक्टर्ज हो बस बोल-बोल कर अड्वाइस देते हैं बच्चे विल बेरे इंट्रेस्टिंग कर इंज्घर अइड बच्चे चो हो यह ना सीड होते हैं और पेरेंस गार्दनस होते हैं हमारी फैमिली, रिष्टेदार उस सीट को पकड़ने वाली मिट्टी होती है। टीचर्ज सूरज की किरने होती हैं और दोस्त पानी की तरह। और थेरेपिस्ट, डॉक्टर्ज, इन्हेम अग्रिकल्चर और ओफिसर्स कहते हैं। डॉक्टर्स से दी जाने वाली थेरेपी से ज्यादा, फैमिली थेरेपी ही बेस्ट है। जो पेरेंस अपने बच्चों के साथ मिल जूलकर खेलते हैं, वही एडी एच्टी को कंट्रोल भी कर पाते हैं। मैं पेरेंस कह रहा हूं लेकिन डार्ज भी इसमें शामिल हैं, डार्ज ओल्स हैं। बट मदर्स अदर बेस्ट थेरेपिस्ट्स। सब अपनी पसंदीदा जगह पर बैट गए हो ना? हाँ टीचाँ। मैडम सर्कुलर आया है। ओ, टालेंटीना 2014 ठीक है, इस टालेंटीना 2014 इंटर स्कूल कंपेडिशन में जो भी भाग लेना चाहता है, खुद मेरे पास आकर अपना नाम लिखवा दो, मैं किसी से जबरदस्ती नहीं करूँगी। तो कौन हिसा लेना चाहता है? मैं माइमेक्ट करूँगा। मैं स्टोरी सुनाऊंगी। मैं डान्स करूँगा। कहानी सुनाना, उनको फ्यूचर में कैसे योस्फुल होगा। डान्स म्यूसिपी तो ऐसा ही है ना। उसे सिखने का फाइदा। कविन म्यूसिक में जो इंटरस्ट दिखाता है उसे निगलेक्ट मत करो। इल्ले राजा और एयार रह्मान के बारे में सोचो। हारी पॉर्टर राइटर जे की राउलिंग फिक्शिन कहानी लिखकर अरबर रुपय नहीं कमाते हैं क्या। इतना ही नहीं अपनी राइटर्स जे के सुजाता चेतन भगत यह लोग भी तो अच्छे एक्जामपल्स है ना। इसलिए नैना का कहानी सुनाना फ्यूचर में बेमतलब होगा ऐसा मत सोचो। उनके टैलेंट को प्लीज वेस्ट मत होने दो। उनकी बातों को हम कैसे इंकरेज करते हैं वो सोचो। ओके आप कविन को क्या बनाना चाहती हैं। जो भी बनें लेकिन अपने पापा की तरह ना बनें। स्पॉट पेंटिंग पुरी हो गई। वाव ब्रवी एक्सिलेंट। इधर आओ। बहुत अच्छा बनाएं। आपके दोनों बची कितने स्मार्ट हैं। उन्हें देखकर ही मुझे जलन होने लगती है। आप क्या-क्या फॉलो करती हैं। जब मैं प्रेगनन थी, हम लोग एक अच्छी चीज फॉलो करते थे। पापा बनने वाले हो। पापा बनने लिए करते हैं।